नमस्कार, मैं हूं सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi News. मौसम अपडेट। Haryana एनसीआर दिल्ली में जमकर बरसा पानी, अब आईएमडी ने इन राज्यों में दी बारिश की चेतावनी। Haryana और एनसीआर दिल्ली में मानसून अपने लय में आ गया है, जिस कारण पिछले चार दिनों से संपूर्ण इलाके में कहीं हल्की तो कहीं मूसलाधार बारिश दर्ज की जा रही है। कुछ स्थानों पर 100 से 200 मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई है। इस साल के मानसून सीजन में इकतीस जून से अभी तक यह बारिश सबसे ज्यादा हुई है। इस मौसम प्रणाली का प्रभाव Haryana और एनसीआर दिल्ली में पच्चीस से छब्बीस सितंबर तक जारी रहेगा। पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होने से इस वर्तमान मौसम प्रणाली में और तेजी आएगी, जिसकी वजह से यह और अधिक प्रभावी बन जाएगी। साथ ही उत्तराखंड, पंजाब, Haryana के उत्तरी और पूर्वी जिलों के साथ ही उत्तर प्रदेश और एनसीआर दिल्ली में भारी बारिश की संभावना है। छब्बीस सितंबर के बाद Haryana में अधिकतर स्थानों पर मौसम साफ और शुष्क हो जाएगा। पीएम किसान सम्मान योजना, जमीन नाम नहीं तो कटेगी पीएम किसान सम्मान निधि, कृषि विभाग खंगाल रहा है रिकॉर्ड। पीएम किसान सम्मान निधि योजना के तहत कृषि एवं किसान कल्याण विभाग द्वारा लाभार्थियों का जमीन का रिकॉर्ड खंगालना शुरू कर दिया है। इसके लिए कृषि विभाग के कर्मचारी राजस्व विभाग में जाकर जमीन का डाटा एकत्रित कर रहे हैं। जांच में जिस भी व्यक्ति के नाम जमीन नहीं मिलेगी उसकी पीएम किसान सम्मान निधि काट दी जाएगी। अगर पति पत्नी दोनों योजना का लाभ ले रहे हैं तो उनकी भी सम्मान निधि काट दी जाएगी। सीएम खट्टर का बयान, बारिश से फसलों में नुकसान की होगी विशेष गिरदावरी, एक अक्टूबर से धान की होगी खरीद। Haryana के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने Haryana के लिए अलग सिख गुरुद्वारा प्रबंध कमेटी के गठन के सुप्रीम कोर्ट के निर्णय पर Haryana के सिख समुदाय के लोगों को बधाई एवं शुभकामनाएं दी हैं। उन्होंने कहा कि इस निर्णय के बाद अब Haryana के सभी बावन गुरुद्वारा साहिब Haryana गुरुद्वारा प्रबंधन कमेटी की देखरेख में समाज सेवा का कार्य करेंगे। प्रदेश में बरसात की वजह से फसलों को हुए नुकसान के संबंध में पूछे गए एक प्रश्न के उत्तर में मनोहर लाल खट्टर ने कहा कि Haryana सहित पूरे उत्तर भारत में पिछले दो दिनों से बरसात हो रही है, जिसकी वजह से प्रदेश में धान की फसल को नुकसान पहुंचा है। उन्होंने कहा कि बरसात रुकते ही फसलों की विशेष गिरदावरी करवाई जाएगी और बरसात से हुए नुकसान का आकलन करने के पश्चात नीति अनुसार किसानों को मुआवजा दिया जाएगा। मनोहर लाल ने कहा कि Haryana सरकार किसानों के साथ है, प्रदेश में किसानों के एक एक दाने की खरीद की जाएगी, साथ ही इसमें किसी भी प्रकार की कोताही नहीं बरती जाएगी। किसानों द्वारा दिल्ली अमृतसर हाईवे जाम करने पर हाईकोर्ट ने लिया संज्ञान, Haryana सरकार को दिया ये आदेश। पंजाब एंड Haryana हाईकोर्ट ने शुक्रवार देर रात के घटनाक्रम में Haryana सरकार को यह सुनिश्चित करने का आदेश दिया कि शाहबाद में दिल्ली अमृतसर राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या चौवालीस को बिना किसी बाधा के यातायात और आवाजाही के लिए खुला रखा जाए, ताकि जनता को किसी भी प्रकार की असुविधा न हो। हालांकि हाईकोर्ट ने यह स्पष्ट कर दिया है कि जिस कारण से ऐसी स्थिति पैदा हुई है उसे सुलझा लिया जाए, ताकि कानून व्यवस्था की स्थिति न बिगड़े। हाईकोर्ट ने अपने आदेश में कहा कि यह आदेश तुरंत प्रभाव से लागू की जरूरत है, लेकिन इसमें सावधानी बरतने व मामला सौहार्दपूर्ण ढंग से सुलझाने की जरूरत है। कोर्ट ने यह भी साफ किया कि बल प्रयोग का सहारा अंतिम विकल्प के रूप में होना चाहिए और वह भी तब जब प्रशासन के पास कोई अन्य रास्ता न हो।
जगदीश सिंह झिंडा बने एचएसजीपीसी के प्रधान, बोले बलजीत दादूवाल अब कमेटी अध्यक्ष नहीं, सीएम मनोहर लाल से करेंगे मुलाकात। Haryana के कैथल स्थित नीम साहिब गुरुद्वारा में Haryana सिख गुरुद्वारा प्रबंधन कमेटी की बैठक शनिवार को हुई। बैठक में जगदीश सिंह झिंडा को सर्वसम्मति से एचएसजीपीसी का प्रधान बनाया गया है। नीम साहिब गुरुद्वारा में कई घंटे चली बैठक कमेटी के सदस्यों ने सर्वसम्मति से अध्यक्ष चुन लिया। जगदीश सिंह झिंडा ने कहा कि लंबे संघर्ष के पश्चात Haryana की अलग कमेटी बन गई है, जिससे पूरे Haryana की सिख संगत में खुशी की लहर है। उन्होंने कहा कि मीटिंग में तैंतीस सदस्यों ने कमेटी के वरिष्ठ सदस्य अमरेंद्र सिंह अरोड़ा की कमेटी का अध्यक्ष चुनने का अधिकार दिया है। अरोड़ा ने उनका नाम अध्यक्ष पद के लिए चुना। झिंडा ने कहा कि बलजीत सिंह दादूवाल अब एचएसजीपीसी के प्रधान नहीं है। उन्होंने कहा कि कमेटी अब Haryana के मुख्यमंत्री से मिलेगी, कमेटी के इस निर्णय के बारे में जानकारी देंगे। झिंडा ने बताया कि अब Haryana के गुरुद्वारों की देखरेख Haryana सिख गुरुद्वारा प्रबंधन कमेटी करेगी। Haryana गुरुद्वारा प्रबंधन कमेटी के लिए कानूनी लड़ाई भी आठ वर्ष से चली आ रही थी। सामने थी शिरोमणि गुरुद्वारा प्रबंधन कमेटी अमृतसर, जिसे अकाली दल का भी सपोर्ट था। प्रदेश में बहत्तर गुरुद्वारे हैं, आठ मुख्य गुरुद्वारे व छह हजार एकड़ जमीन एचएसजीपीसी अमृतसर संभालती है, बाकी लोकल कमेटी संभाल रही है। गुरुद्वारों का सालाना चार सौ करोड़ का टर्नओवर है। आरोप है कि पैसा पंजाब में ही खर्च हो रहा है। दादूवाल बोले, Haryana के गुरुद्वारों का पैसा Haryana में ही खर्च होगा। बादल परिवार साठ परसेंट पैसा अपने साथ ले जाता था। नवरात्रि 2022, 11 देशों के फूलों में फलों से सजाया जाएगा शक्तिपीठ भद्रकाली मंदिर। अष्टमी पर पान के पत्तों से होगा मां का श्रृंगार। Haryana के एकमात्र शक्तिपीठ श्री देवी कूप भद्रकाली मंदिर में नवरात्रि महोत्सव की लगभग सभी तैयारियां पूरी हो चुकी हैं। इस बार महाशक्ति की महापूजा का महापर्व कुरुक्षेत्र नवरात्रि महोत्सव 26 सितंबर से प्रारंभ होगा और समापन 9 अक्टूबर को होगा। इसमें विशेष तौर पर छब्बीस सितंबर को शोभा यात्रा और तीन अक्टूबर को श्री दुर्गा अष्टमी जागरण होगा। हर बार की तरह इस बार भी माँ भद्रकाली जी के दरबार को ग्यारह देशों के फूलों से व फलों से विशेष रूप से सजाया जाएगा। इसके लिए एमिल पुष्प श्रृंगार की एक तीस सदस्यीय टीम मंदिर परिसर में पहुंच चुकी है, जिसमें मुंबई से व बंगाल से आए कारीगर मंदिर को एक भव्य रूप देंगे। फूलों के इंद्रधनुषी रंग मां के मंदिर में खूब रंगत बिखेरेंगे। इन देसी विदेशी फूलों की महक मां भद्रकाली जी के दरबार में चार चांद लगाने का काम करेगी। अष्टमी पर पान के पत्तों से भी मां का विशेष श्रृंगार होगा। चार सौ मंडियों में खरीफ फसलों की होगी खरीद। एमएसपी पर नहीं खरीदे जाने वाले धान पर अब सौ रुपए प्रति क्विंटल फीस लगेगी। Haryana में धान की खरीद एक अक्टूबर से प्रारंभ होने जा रही है, जो पंद्रह नवंबर 2022 तक जारी रहेगी। प्रदेश में लगभग चार सौ से अधिक मंडियों में खरीफ फसलों की खरीद के लिए पुख्ता प्रबंध किए गए हैं। इस बार सरकार ने पचपन लाख मीट्रिक टन धान की खरीद का लक्ष्य रखा है। राज्य सरकार ने फैसला लिया है कि जो धान न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी एमएसपी पर नहीं खरीदा जाता, जैसे कि बासमती व डुप्लीकेट बासमती, उस पर चार प्रतिशत मार्केट फीस की जगह अब सीधा सौ रुपए प्रति क्विंटल फीस लगेगी, जिसमें से पचास रुपए मंडी बोर्ड को जाएंगे और पचास रुपए Haryana ग्रामीण विकास फंड में उपकर के रूप में जमा होंगे। इसके अलावा सरकार ने यह भी निर्णय लिया है कि एमएसपी पर खरीद हेतु जिन क्षेत्रों में धान की अच्छी पैदावार होती है उन क्षेत्रों में औसत पैदावार तीस क्विंटल प्रति एकड़ व अन्य क्षेत्रों में अट्ठाईस क्विंटल प्रति एकड़ मानी जाएगी। दो हज़ार बाईस तेईस के दौरान धान, बाजरा, मक्का, मूंग, सूरजमुखी, मूंगफली, तिल, अरहर और उड़द आदि फसलों की खरीद की जाएगी। बाजरा के लिए तेईस सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल एमएसपी निर्धारित किया गया है।
रेलवे यात्रियों को बड़ी सौगात, अब त्योहारों पर चलेंगी ये स्पेशल ट्रेनें। लंबी दूरी की ट्रेनों में लगातार बढ़ती वेटिंग और स्टेशन के आरक्षण केंद्रों पर यात्रियों की अतिरिक्त भीड़ को देखते हुए रेलवे की ओर से बड़ी राहत दी गई है। इन ट्रेनों का संचालन लंबे रूट पर किया जाएगा और सभी ट्रेनों का ठहराव अंबाला कैंट जंक्शन पर होगा। ट्रेन नंबर जीरो छियालीस जीरो पाँच दिल्ली जंक्शन कटरा गतिशील स्पेशल वातानुकूलित का संचालन तीस सितंबर एवं दो अक्टूबर को होगा। ट्रेन पुरानी दिल्ली से रात ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट पर रवाना होकर देर रात तीन बजकर पांच मिनट पर अंबाला कैंट और दोपहर साढ़े बारह बजे श्री माता वैष्णो देवी कटरा पहुंचेगी। बीच रास्ते train Sonipat, Panipat, Karnal, Kurukshetra, Ambala cantt, Ludhiana, Jalandhar cantt, Pathankot छावनी, जम्मू तवी व उधमपुर रेलवे स्टेशनों पर दोनों दिशाओं में ठहरेगी। ट्रेन नंबर जीरो सोलह छप्पन चंडीगढ़ गोरखपुर साप्ताहिक एसी स्पेशल बीस अक्टूबर से दस नवंबर तक प्रत्येक वीरवार को चलेगी। चंडीगढ़ से ट्रेन रात ग्यारह बजकर पैंतीस मिनट पर रवाना होकर रात बारह बजकर बीस मिनट पर अंबाला छावनी और अगले दिन शाम पांच बजकर पैंतीस मिनट पर गोरखपुर पहुंचेगी। बीच रास्ते में ट्रेन सहारनपुर, मुरादाबाद, बरेली, लखनऊ, गोंडा व बस्ती स्टेशनों पर दोनों दिशाओं में ठहरेगी। वहीं बात करें ट्रेन नंबर जीरो छियालीस छियालीस जम्मू तवी बरौनी तो उनतीस सितंबर से दस नवंबर तक प्रत्येक वीरवार को चलेगी। ट्रेन जम्मू तवी से सुबह पांच बजकर पैंतालीस मिनट पर रवाना होकर दोपहर बारह बजकर पचास मिनट पर अंबाला कैंट और अगले दिन सुबह ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट पर बरौनी पहुंचेगी। सैन्यान एवं सामान्य श्रेणी वाली ट्रेन बीच रास्ते में Pathankot cantt, Jalandhar cantt, Ludhiana, Ambala cantt, Saharanpur, Laksar, Moradabad, Bareilly, Sitapur, Gonda, Gorakhpur, Chhapra, Hajipur, Shahpur, Pachori व बचवारा जंक्शन पर दोनों दिशाओं में ठहरेगी। ट्रेन नंबर जीरो चालीस छिहत्तर Amritsar Patna AC superfast special train का संचालन अठारह, बाईस और छब्बीस अक्टूबर को किया जाएगा। ट्रेन अमृतसर से दोपहर दो बजकर पचास मिनट पर चलकर शाम सात बजकर चालीस मिनट पर अंबाला कैंट और अगले दिन दोपहर तीन बजकर पैंतालीस मिनट पर पटना पहुंचेगी। बीच रास्ते में train Beas, Jalandhar city, Ludhiana, Sirhind, Ambala cantt, Panipat, Delhi, Kanpur, Prayagraj, Varanasi, Pandit Deendayal Upadhyay व दानापुर स्टेशनों पर दोनों दिशाओं में ठहरेगी। Haryana में किसानों के लिए बड़ी खुशखबरी, बारिश से खराब फसलों का मिलेगा मुआवजा। Haryana में लगातार तीन दिन से हो रही बारिश के चलते खराब हुई फसलों के मुआवजे को लेकर सूबे के कृषि मंत्री जेपी दलाल का बड़ा बयान सामने आया है। बता दें कि प्रदेश में पिछले तीन दिनों से रुक रुक कर लगातार बारिश हो रही है। ऐसे में धान, बाजरा और कपास की फसल में जलभराव से खासा नुकसान पहुंचा है। ऐसे में फसलों में हुए नुकसान को लेकर चिंतित नजर आ रहे सूबे के किसानों के लिए प्रदेश सरकार की ओर से एक राहत भरी खबर सामने आई है। कृषि मंत्री जेपी दलाल ने कहा है कि बीमित किसानों को मुआवजा बीमा कंपनियों से दिया जाएगा, जबकि बाकी किसानों की गिरदावरी हो चुकी है। उन्होंने जानकारी देते हुए बताया कि सरकार को एक लाख एकड़ के करीब फसल खराब होने की सूचना मिली है। जिनकी फसल खराब हुई है उनको मुआवजा दिया जाएगा। शाहरुख खाप की पंचायत में सोनाली की बहन रुकेश को सौंपी राजनीतिक विरासत। शाहरुख खाप पंचायत ने कुलदीप बिश्नोई को स्टैंड स्पष्ट करने को कहा, परिवार ने जताया शक। हिसार भाजपा नेता सोनाली फोगाट हत्याकांड में शनिवार को ही सर्वखाप पंचायत में सोनाली की राजनीतिक विरासत उसकी बहन रुकेश ढाका को सौंपने का फैसला किया गया। परिवार के लोगों ने कुलदीप बिश्नोई की भूमिका पर शक जाहिर किया है। बहुचर्चित सोनाली फोगाट हत्याकांड में फिर से हाल ही में कांग्रेस छोड़ भाजपा में शामिल हुए कुलदीप बिश्नोई का नाम उछला है। शनिवार को हिसार की जाट धर्मशाला में सर्वखाप पंचायत की मीटिंग हुई है, जिसमें सोनाली के परिवार ने कुलदीप बिश्नोई पर गंभीर आरोप लगाए, जिसके बाद सर्वखाप पंचायत ने कहा कुलदीप संदेह के घेरे में है, वह अपनी स्थिति स्पष्ट करे।
पिछली खाप पंचायत में भी कई प्रतिनिधियों ने उन पर आरोप लगाए थे, इसलिए समाज के आगे बढ़ने से पहले कुलदीप अपना स्टैंड क्लियर कर दे। हम पंचायत में इसे राजनीतिक रंग नहीं देना चाहते, इसलिए कुलदीप परिवार को संतुष्ट करें। वहीं परिवार ने तेईस अक्टूबर को आदमपुर में अपने शुभ चिंतकों की वर्कर मीटिंग बुलाने का फैसला लिया है। इस बारे में अभी कुलदीप बिश्नोई की ओर से प्रतिक्रिया सामने नहीं आई है। अब फोन चोरी होने पर नो टेंशन, इस सरकारी पोर्टल पर जाकर कर सकते हैं ट्रैक और ब्लॉक। फोन चोरी या फिर गुम होने की वजह से कई परेशानियां खड़ी हो जाती हैं, क्योंकि इनमें कई तरह के ऐसे कॉन्टैक्ट नंबर होते हैं जो फोन गुम होने के बाद हमेशा के लिए खो जाते हैं और वह भी कई बार इतने अधिक जरूरी होते हैं कि बाद में कॉन्टैक्ट नंबर ना होने की वजह से परेशानी भी खड़ी हो जाती है। फोन में कई बार जरूरी फाइलें भी होती हैं, मगर फोन गुम या फिर चोरी हो जाने की वजह से यह सब कुछ एक साथ चली जाती है। फोन चोरी होने के बाद डर बना रहता है कि कहीं कोई बैंक अकाउंट से पैसे ना निकाल ले। ऐसे में अब सरकार ने लोगों की समस्या को दूर करने के लिए एक पोर्टल लॉन्च किया है। इसकी मदद से आप चोरी हुए फोन को ट्रैक कर सकते हैं और ब्लॉक भी कर सकते हैं। सबसे पहले आपको फोन गुम या फिर चोरी होने की शिकायत पुलिस थाने को देनी होगी। उसके बाद एफआईआर की कॉपी मिलेगी, वह आप अपने पास रख लें। फिर आपको W W W dot C E I R dot G O V dot in पर जाना होगा। पेज खुलने के बाद ब्लॉक फोन पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद आपको कई जानकारी भरनी होंगी। इसमें mobile number, I M E I number, device model number और किस जगह से आपका फोन गुम हुआ था वह स्थान भी भरना पड़ेगा। साथ ही तारीखें भी भरें। उसके बाद एफआईआर की कॉपी भी अपलोड करें। फिर डिक्लेरेशन पर क्लिक करके सबमिट कर दें। यहीं से अब आप अपने खोए हुए फोन की स्टेटस को भी चेक कर सकते हैं। एक अक्टूबर के बाद कई नियमों में बदलाव होने जा रहे हैं। इन बदलावों का असर आम आदमी से लेकर खास आदमी तक जीवन पर पड़ने वाला है। अगले महीने जो नियम बदल रहे हैं उनमें डेबिट और क्रेडिट कार्ड से जुड़ी खबरें भी शामिल हैं। एक अक्टूबर से कार्ड धारकों के भुगतान के अनुभव में सुधार होगा और डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड से लेन देन पहले की तुलना में अधिक सुरक्षित होगा। आरबीआई के मुताबिक अगर ग्राहक डेबिट या क्रेडिट कार्ड के जरिए ऑनलाइन पॉइंट ऑफ सेल यानी पीओएस या ऐप से ट्रांजेक्शन करता है तो सारी डिटेल्स अनक्रिप्टेड कोड में सेव हो जाएंगी। आपको बता दें कि अब तक ऐसा होता है कि जब हम किसी भी पीओएस या ऑनलाइन या ऐप पर डेबिट या क्रेडिट कार्ड से ट्रांजैक्शन करते हैं तो उसकी डिटेल कंपनी के सर्वर में सेव हो जाती है। एक अक्टूबर से ऐसा नहीं होगा, क्योंकि कंपनी के सर्वर में डेटा स्टोर नहीं होगा। उन्हें कार्ड से जुड़ी हर जानकारी एक इनक्रिप्टेड कोड में मिलेगी जिसे पढ़ा नहीं जा सकता। नई व्यवस्था के तहत रिजर्व बैंक ने भुगतान कंपनियों को ग्राहकों के क्रेडिट कार्ड या फिर डेबिट कार्ड का डेटा स्टोर करने पर रोक लगा दी है। भुगतान कंपनियों को अब कार्ड के बदले एक वैकल्पिक कोड देना होगा जिसे टोकन नाम दिया गया है। ये टोकन अद्वितीय होंगे और एक ही टोकन कई कार्डों के लिए काम करेगा। एक बार यह लागू हो जाने के बाद ऑनलाइन भुगतान करने के लिए सीधे कार्ड का उपयोग करने के बजाय एक अद्वितीय टोकन का उपयोग करना होगा। वहीं दूसरी तरफ अटल पेंशन योजना सरकार की लोकप्रिय पेंशन योजनाओं में से एक है। अब एक अक्टूबर से इस योजना में बड़ा बदलाव होने जा रहा है। नए नियमों के तहत अब आयकर देने वाले लोग इस योजना का लाभ नहीं उठा सकते हैं। यह नया नियम एक अक्टूबर दो हज़ार बाईस से प्रभावी होगा। ऐसे में करदाताओं के पास अभी भी अटल पेंशन योजना का लाभ लेने का आखिरी मौका है। आप तीस सितंबर तक करदाता होने पर भी इसमें निवेश कर सकते हैं।
Haryana की मंडियों में दस रुपए में खाएं भरपेट खाना, पंद्रह नई अटल किसान मजदूर कैंटीन खुलेंगी। Haryana में एक अक्टूबर से धान की खरीद शुरू होने जा रही है। हालांकि कुछ मंडियों में धान आ रही है, मगर न्यूनतम समर्थन मूल्य पर खरीदी जाने वाली धान की खरीद एक अक्टूबर से शुरू होगी। धान और गेहूं खरीद सीजन में मंडियों में लोगों का आवागमन खूब होता है, इसलिए Haryana एग्रीकल्चर मार्केटिंग बोर्ड ने उन्हें सस्ता खाना उपलब्ध कराने का इंतजाम कर रखा है। इसके लिए मंडियों में अटल किसान मजदूर कैंटीन शुरू कर रखी है। अब बोर्ड ने पंद्रह मंडियों में नई कैंटीन खोलने का फैसला लिया है। Haryana राज्य कृषि विपणन बोर्ड के मुख्य प्रशासक सुजान सिंह यादव ने मीडिया को बताया कि अब असंध, रानिया, रतिया, सोनीपत, यमुनानगर, बरवाला, निसिंग, निगदू, हिसार, सफीदों, नारनौंद, जुंडला, उचाना, बेरी और पिल्लूखेड़ा मंडियों में अटल किसान मजदूर कैंटीन खोली जाएंगी। रियायती दर दस रुपए प्रति थाली में ताजा और स्वच्छ भोजन मसलन तवा रोटी, चावल, दाल फ्राई और मौसमी सब्जी दी जाती है। यूं तो एक थाली पर कुल खर्च की बात करें तो पच्चीस रुपए आता है, मगर किसानों व मजदूरों को यह थाली दस रुपए में दी जाती है और पंद्रह रुपए की सब्सिडी का वहन मार्केट कमेटी करती है। पहले से चल रही पच्चीस और नई खुलने वाली पंद्रह कैंटीन के साथ अब अटल किसान मजदूर कैंटीनों की संख्या चालीस हो जाएगी। इनेलो की सम्मान दिवस रैली आज फतेहाबाद में जुटेंगे देश के कई दिग्गज नेता। ओम प्रकाश चौटाला का तीसरे मोर्चे के गठन पर होगा जोर। पूर्व उप प्रधानमंत्री चौधरी देवीलाल की एक सौ नौवीं जयंती पर आज फतेहाबाद में इनेलो के मंच पर देश की सियासत के कई बड़े चेहरे नजर आएंगे। रैली में भीड़ जुटाने के लिए इनेलो नेताओं ने जहां पूरे प्रदेश में ताकत झोंकी हुई है, वहीं पूर्व सीएम ओम प्रकाश चौटाला बड़े नेताओं को मंच पर लाकर तीसरे मोर्चे के गठन की कवायद को गति देने की तैयारी में है। पार्टी का दावा है कि ग्यारह राज्यों में दिग्गज नेता या फिर उनके प्रतिनिधि इनेलो का मंच साझा करने आज फतेहाबाद में जुटेंगे। इनेलो की सम्मान दिवस रैली सिरसा रोड स्थित नई अनाज मंडी में होगी। आज होने वाली सम्मान दिवस समारोह को लेकर चार मंच बनाए गए हैं। पहला मंच सौ फीट होगा, जिस पर पूर्व सीएम ओम प्रकाश चौटाला और देश भर से आने वाले बड़े दिग्गज नेता उपस्थित होंगे। वहीं बात करें बाकी मंचों की तो बाकी तीन मंच पचास पचास फीट के बनाए गए हैं, जिन पर प्रदेश के नेता एवं कार्यकर्ता और इसके अलावा दो मंच मीडिया और कलाकारों के लिए भी बनाए गए हैं। सम्मान दिवस रैली में शामिल होने बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, एनसीपी अध्यक्ष शरद पवार, आंध्र प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नायडू, बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव, मेघालय के राज्यपाल सत्यपाल मलिक, उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री मुलायम सिंह यादव, पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री प्रकाश सिंह बादल सहित अनेक राष्ट्रीय पार्टियों के नेता शिरकत करेंगे। रैली में कई दिग्गज नेताओं को शामिल होना है, इसको पुलिस की भी सुरक्षा के लिए अलर्ट पर रखा गया है। इनेलो अब बुरे दौर से गुजर रही है और पार्टी के नेताओं को उम्मीद है कि रैली पार्टी में नई जान फूंकने का काम करेगी। Tecno Pova Neo smartphone launch, पंद्रह हजार चार सौ निन्यानवे रुपए के फाइव जी मोबाइल में छह हजार एम एच की बैटरी, तीस दिन स्टैंड बाई, आठ दिन म्यूजिक प्लेबैक का दावा। टेक्नो मोबाइल कंपनी ने दिवाली से पहले Tecno Pova Neo five G smartphone launch कर दिया है। पंद्रह हजार चार सौ निन्यानवे रुपए के इस मोबाइल फोन में यूजर को छह जी बी रैम और छह हजार एम एच की एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बैटरी लाइफ मिलेगी। कंपनी ने फुल चार्ज में आठ दिन म्यूजिक प्लेबैक और तीस दिन स्टैंड बाई का दावा किया है। मोबाइल की बिक्री छब्बीस सितंबर से ऑनलाइन और ऑफलाइन मार्केट में शुरू होगी।
इसमें 13 मेगापिक्सल क्वाड कोर और 8 मेगापिक्सल सेल्फी कैमरा मिलेगा। कंपनी ने दावा किया कि यूजर्स तीस हजार फोटोज, तेईस सौ म्यूजिक फाइल्स व साथ ही 300 गेम्स और करीब 200 वीडियो स्टोर कर पाएंगे। मोबाइल के साथ यूजर्स को 18 वाट का ड्यूअल आईसी फ्लैश चार्जर मिलेगा। 30 मिनट चार्ज करने में 2 घंटे 40 मिनट का कॉलिंग और 20 घंटे म्यूजिक प्लेबैक का दावा होगा। 18 watt single IC fast charger के मुकाबले मोबाइल तेजी से चार्ज होगा। Helio G eighty octa core gaming processor से स्ट्रॉन्ग कोर और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एक्सपीरियंस भी मिलेगा। मैजिक ब्लू, स्पीड पर्पल और डेजल ब्लैक के तीन कलर ऑप्शन अवेलेबल होंगे। आज खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए CWB Hindi News. नमस्कार।